तो बच्चों, आज मैं आपको बता रही हूँ कि आपका इस बार 2021 और 2 में द्वितीय सत्र का क्वेश्चन पेपर कैसा आने वाला है। आपको क्लास नाइन्थ का पेपर है, कुछ निर्देश दिए हैं कि दो खंड है आपके, का और खा। कुल तीन प्रश्न है का खंड में और खा खंड में पाँच प्रश्न है। आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना है क्वेश्चनों को और यथाक्रम उत्तर देना है, यानी क्रम के अनुसार देना है। आपका पेपर कोड भी इसमें लिखा है और समय इस बार मात्र दो घंटे है आपके लिए। खंड का में देखिए आपको मिलेंगे निम्नलिखित में निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर आपने देने हैं पच्चीस से तीस शब्दों में। दो दो नंबर का ये क्वेश्चन होगा। एक फूल की चाह कविता से है क्वेश्चन, धर्म की आड़ से है और खुशबू रचते हैं हाथ। इन तीनों चैप्टर से एक एक क्वेश्चन है, आप इनमें से कोई दो क्वेश्चन करेंगे। अगला क्वेश्चन नंबर टू है जो आपको साठ या सत्तर शब्दों में इसका उत्तर देना है और केवल एक ही आंसर इसमें से लिखना है। दो क्वेश्चन दे रखे हैं, धर्म और ईमान के नाम पर समाज की सद्भावना नष्ट करने वाले लोगों को लेखक ने ईश्वर के माध्यम से क्या, क्या चेतावनी देता है और खुशबू रचते हैं हाथ। अगला क्वेश्चन नंबर है तीन, वो पूरक यानी संचयन पुस्तक से मिलेंगे। तीन क्वेश्चन आपको मिल रहे हैं, कोई दो आपने करने हैं, चालीस से पचास शब्दों के उत्तर उत्तर लिखने हैं इसमें। उसमें भी गिल्लू पार्ट है आपके पास, दिए जल उठे और हामिद खां, तीनों चैप्टर से एक एक क्वेश्चन है आपके पास। दो दो नंबर का क्वेश्चन रहेगा। खंड खा शुरू हो जाता है, का के तीन क्वेश्चन पूरे हो गए। खंड खा में आपको मिलेंगे, आपको अनुच्छेद लेखन लिखना है। ऑनलाइन शिक्षा संकेत बिंदु दिए हैं, इसी के अकॉर्डिंग आप आंसर दीजिए। विज्ञापन से भरी दुनिया दूसरा टॉपिक है। तीसरा मेरे सपनों का भारत। उसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर फाइव, किसी कारण आपका मन कक्षा में नहीं लग रहा लेकिन अध्यापक की डांट के डर से आप पढ़ रहे हैं, विवश होकर चुपचाप सुन रहे हैं। अपनी बड़ी बहन को 150 शब्दों में आपने पत्र लिख के अपने आपका मन कक्षा में क्यों नहीं लग रहा और क्या सोच रहे हैं ये बताते हुए आपने करना है। इसको इसमें आपको मिलेंगे ढाई नंबर, टू एंड हाफ। या इसमें से ये कर सकते हैं आप अपने मित्र के साथ पर्वतीय क्षेत्र में यात्रा करने गए हैं तो वहाँ का जो प्राकृतिक सुंदरता आपने देखी है, वहाँ का इतनी सुंदर प्रकृति लिख रही है, उस पर पत्र लिखना है। अगला क्वेश्चन है आपका लॉकडाउन पर। लॉकडाउन के बाद पुनः स्कूल खुला है, विद्यालय जाने वाले अपने छोटे भाई को पत्र लिखकर कोरोना से सुरक्षित विद्यालय में किन किन सावधानियों को बरतना है ये पत्र लिखिए, या फिर धूम्रपान से होने वाली हानियों से अवगत यानी उसे अवगत कराते हुए आपने पत्र लिखना है। ये भी आपका ढाई नंबर का, अर्थात पत्र आपका पाँच नंबर आ रहा है, लेकिन इस बार आपको दो पत्र लिखने हैं चार में से। अगला क्वेश्चन नंबर सिक्स है, स्वच्छ भारत विषय पर जागरूक करने के लिए नारा लेखन कीजिए या युवा पीढ़ी को निशा नशे के दुष्प्रभाव से बचाने हेतु कोई एक दो, इन दोनों में से एक नारा लेखन लिखेंगे। सेकंड खा में से कोरोना से संबंधित नारा लिखेंगे या देश में मतदान का समय चल रहा है तो मतदान से संबंधित नारा, इन दोनों में भी कोई एक करना है आपको। तो आपको चार नारा लेखन में से कोई दो करने हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, आपके मित्र ने नया लैपटॉप खरीदा है, उसे बधाई का संदेश लेखन लिखना है आपने।
या फिर अपने क्षेत्रवासियों को होली की शुभकामनाएँ देते हुए संदेश लेखन लिखना है। इसमें से कोई एक करना है। और सेकंड खा खंड में से हिंदी दिवस पर विद्यालय को, विद्यालय के छात्रों को बधाई देते हुए संदेश लेखन लिखिए या आपके क्षेत्र में भागवत कथा का आयोजन हो रहा है, इस पे संदेश लेखन, ये भी ढाई ढाई नंबर के रहेंगे, चार में से कोई दो करने हैं। क्वेश्चन नंबर एट जो कि लास्ट क्वेश्चन है, ऑनलाइन परीक्षा के संबंध में दो विद्यार्थी आपस में क्या बात करते हैं, आपने संवाद लेखन लिखना है या पेट्रोल के जो बढ़ते दाम है, दो नौकरी करने वाले व्यक्ति किस प्रॉब्लम का सामना कर रहे हैं, इससे संबंधित आपने संवाद लेखन लिखना है। अगला खंड खा है, बच्चों को शिक्षा के प्रति कम रुझान हो रहा है, बच्चे शिक्षा, अब शिक्षा से बड़े बेरुखी हो गए हैं, पढ़ते ही नहीं है, तो दो टीचरें आपस में क्या संवाद करेंगी, ये कीजिए। या जन्मदिन पर ना आने की मजबूरी प्रकट करते हुए अपने मित्र को के बीच जो आप बातें करते हैं उस पर संवाद लेखन कीजिए। इनमें भी चार संवाद में से कोई दो करना है। पहले आपको हमेशा एक एक करना होता था, इस बार आपको हर चीज़ दो दो करनी है। तो I hope कि आपको ये क्वेश्चन पेपर अच्छी तरह समझ आ गया होगा। इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।